Hello everyone, welcome back to our channel ABC of commerce. So friends, हमारा क्लास इलेवेंथ में accounts का chapter 2 चल रहा था, basic accounting terms. ओके, तो पार्ट 1 और 2 हमने उसके ऑलरेडी डिस्कस कर लिए थे, जिसमें हमने मोस्टली, अ, अ, काफ़ी सारी जो है basic accounting terms कवर करी थी। ओके, तो आज ये हमारा Part 3 है और इसमें सारी accounting terms जो है जो हम आगे बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं तो वो सारी इसमें कंप्लीट हो जाएंगी। ओके, अगर आपने पिछले पार्ट्स अभी तक नहीं देखे तो आप उनको जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे आपको उनका लिंक मिल जाएगा। तो अब हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की हमारी सबसे फर्स्ट टर्म है stock. ओके, तो stock का मतलब क्या होता है? कोई भी वो गुड्स जो बिजनेस ने परचेज करी है अपने कस्टमर्स को बेचने के लिए और हमारा अकाउंटिंग ईयर ख़त्म हो गया बट अभी तक वो गुड्स जो है बिकी नहीं है, अनसोल्ड है, तो हमारे लिए stock माना जाएगा। ओके, इसमें हम इंक्लूड करते हैं फिनिश्ड गुड्स, मतलब अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसने अपना सामान पूरा कंप्लीटली मैन्युफैक्चर करके पूरा तैयार कर लिया है तो वो फिनिश्ड गुड्स में काउंट होता है। इसके साथ साथ कई बार हम इसमें raw material, stock of raw material भी इंक्लूड करते हैं, लेकिन कंडीशन है इसमें कि हमने जो वो रॉ मटेरियल ख़रीदा था वो हमने रीसेल करने के लिए ही ख़रीदा था, हम उसको अपना फिनिश्ड गुड्स बनाने में यूज़ नहीं कर रहे, तब हम उसको जो है अपना stock मानेंगे। ओके, अब दो टाइप्स के होते हैं ये stock, एक होता है ओपनिंग stock, एक होता है क्लोजिंग stock. एग्जाम्पल के लिए अब हमारा फाइनेंशियल ईयर, फाइनेंशियल ईयर हमारा स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल से और ख़त्म होता है थर्टी फर्स्ट मार्च को। ओके, तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा था ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन। ओके, तो अगर इस साल के लास्ट में, क्लोजिंग मतलब लास्ट में, अगर at the end of the year, अब at the end of the year क्या होगा इसका, थर्टी फर्स्ट मार्च। ओके, तो अगर थर्टी फर्स्ट मार्च को अगर हमारा कोई भी ऐसा stock बच जाता है जो अभी तक हमारा बिका नहीं है तो वो हमारे लिए माना जाएगा क्लोजिंग stock. ओके, और ये हमारे लिए होगी हमारी करंट असेट्स। अब हम इसको क्या करेंगे, जो stock हमारा इस साल लास्ट में बच गया है उसको हम अगले फाइनेंशियल ईयर में कैरी फॉरवर्ड करेंगे। ओके, तो एग्जाम्पल के लिए हमारा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर होगा ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू। ओके, तो इस साल हम जब इसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो ये इसका जो क्लोजिंग बैलेंस था ये अगले साल के लिए ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। तो if at the beginning of the year, beginning of the year मतलब फर्स्ट अप्रैल, अगर फर्स्ट अप्रैल मतलब बिगिनिंग ऑफ द ईयर को अगर कोई भी ऐसा stock जो अनसोल्ड है वो बचा है तो वो हमारे लिए ओपनिंग stock है। और ये ओपनिंग stock हमारा जो प्रीवियस ईयर है, मतलब जो बीस इक्कीस हमारा प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर था वहीं से आता है। ओके, तो ये होता है ओपनिंग stock और क्लोजिंग stock. उसके बाद नेक्स्ट टर्म आती है हमारी inventory. अब inventory और stock में difference है। inventory जो है बहुत वाइड टर्म है stock के कंपेयर में।
inventory के अंदर stock तो हम इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन stock के अंदर सारी inventory हमारी नहीं आ सकती। इस वजह से हमने inventory टर्म जो है अलग बनाई है। तो inventory में क्या क्या इंक्लूड होता है? फिनिश प्रोडक्ट इसमें इंक्लूड होता है, जो कि हमारा stock में भी इंक्लूड होता था। अब inventory में फिनिश प्रोडक्ट के साथ साथ वो सारे मटेरियल्स या फिर वो सारे इक्विपमेंट्स जो हमने हमारी ये फिनिश्ड प्रोडक्ट तैयार करने के लिए यूज़ करे हैं, वो सब भी हम इसमें इंक्लूड करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर कोई रॉ मटेरियल है, वर्क इन प्रोग्रेस है, stock इन ट्रेड है, ये सब भी हम इसमें इंक्लूड करेंगे और inventory भी हमारे लिए हमारी असेट है। ओके, तो ये raw material, work in progress क्या होता है इसको देखते हैं। ये inventory हमारे चार टाइप्स की होती है, जिसमें सबसे फर्स्ट आता है रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल मतलब अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो उसने अगर उसको मैन्युफैक्चर करना है, अपना प्रोडक्ट बनाना है, उसको प्रोडक्शन करना है, तो उसके लिए उसको कुछ मटेरियल तो चाहिए होगा, तो वही मटेरियल उसके लिए रॉ मटेरियल है। अगर हम बात करें कोई, अगर कोई गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो उसका काम क्या है, बिजनेस क्या है, गारमेंट्स तैयार करना, तो उसके लिए गारमेंट्स को तैयार करने के लिए उसको कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर वो कोई रॉ क्लोथ खरीद रही है तो वो उसके लिए रॉ मटेरियल की तरह काम करेगा। ऐसी वो अगर थ्रेड खरीद रही है या फिर कोई दूसरा डिज़ाइनिंग का मटेरियल खरीद रही है तो वो उसके लिए रॉ मटेरियल है। ओके, तो दूसरा आता है work in progress. Work in progress को हम सेमी फिनिश्ड गुड्स भी बोलते हैं, मतलब वो गुड्स जो अभी हमारी पूरे तरीके से तैयार नहीं हुई है, उस पर हमें, हमें अब अभी आगे और ज़्यादा वर्क करना है। ओके, उसी एग्जाम्पल को आगे हम कंटिन्यू करते हैं। एग्जाम्पल के लिए जो हमारी गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके मतलब अगर कुछ कोई सेमी स्टिच्ड क्लोथ्स हैं, मतलब आधे सिले हुए हैं, कुछ काम उनमें रहता है, या फिर उनमें फिनिशिंग करनी रहती है कुछ, या फिर कुछ डिज़ाइनिंग का वर्क पेंडिंग है, तो वो सब माने जाएंगे वर्क इन प्रोग्रेस में, जिसमें अभी आगे काम होगा। उसके बाद बनेंगी फिनिश गुड्स। ओके, ये वो गुड्स हैं जो पूरी तरीके से तैयार हो चुकी हैं, बिल्कुल हम उनको अब सेल कर सकते हैं मार्केट में जाके। ओके, उसके बाद आता है stock in trade. Stock in trade वही होता है जैसे अगर कोई जो ट्रेडिंग कोई कंपनी है, कोई गारमेंट्स गारमेंट्स की कंपनी है, लेकिन वो उसमें ट्रेड करती है, मैन्युफैक्चर नहीं करती, सामान को खरीदती है और बेचती है। तो अगर वो परचेज़ कर रही है तो वो उसके लिए stock इन ट्रेड है, जो उसने रीसेल करने के लिए ही खरीदा है, उसमें उसको आगे कुछ वर्क नहीं करना है। ओके, तो ये डिपेंड करता है कि वो यूज़ किस तरह से, जो सामान खरीद रहे हैं उसको यूज़ किस तरीके से कर रहे हैं बिजनेस में, तो उसके बेसिस पे हम क्लासीफाई करते हैं कि वो रॉ मटेरियल है या फिर stock है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट accounting terms आती है हमारी expenditure. Expenditure क्या होता है? An expenditure is a payment. अगर हम इन सारी चीज़ों के लिए अगर पेमेंट करते हैं, जैसे अगर हम कोई असेट खरीद रहे हैं, जैसे कोई land and building, plant and machinery, अगर हम ये सब परचेज कर रहे हैं तो ये हमारे लिए expenditure है।
रिडक्शन ऑफ लाइबिलिटी मतलब अगर हम लाइबिलिटी की पेमेंट कर रहे हैं, जैसे हमने कहीं से लोन लिया था उसका प्रिंसिपल अमाउंट हम पे कर रहे हैं। Okay, distribution to owner, owner में से प्रॉफिट का हिस्सा कुछ ऑनर में बांट रहे हैं जिसको हम डिविडेंड बोलते हैं। ठीक है, प्रॉफिट का ये एक हिस्सा होता है जो हम जो बिजनेस के ऑनर्स होते हैं उनके बीच में बांट देते हैं। अगर हम बिजनेस के आगे कोई फर्दर इम्प्रूवमेंट के लिए, डेवलपमेंट के लिए, कुछ ग्रोथ के लिए आगे कुछ खर्चा कर रहे हैं तो वो भी हमारे लिए एक्सपेंडिचर है। ओके, पिछली वीडियो में हमने एक टर्म पढ़ी थी एक्सपेंस। एक्सपेंस क्या था? जो भी हम अपना सामान तैयार कर रहे हैं उसको, उसके मैन्युफैक्चरिंग से लेके उसको सेल करने तक के जो भी हमारे खर्चे आते हैं वो सब हमारे लिए एक्सपेंस होते हैं। ओके, तो वो भी खर्चे होते हैं, एक्सपेंडिचर भी खर्चा ही है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है? जो हमारा एक्सपेंस का अमाउंट होता है as compare to expenditure small amount होता है। ओके, जैसे छोटी मोटी हमें अगर पेमेंट करी, जैसे हमने रॉ मटेरियल ख़रीदा, हमने से सैलरी पे करी, हमने रेंट पे किया, तो इस तरीके से छोटे मोटे जो खर्चे होते हैं वो हमारे सारे एक्सपेंसेस में आते हैं। लेकिन एक्सपेंडिचर में हमारे लार्ज अमाउंट आते हैं, जैसे अगर हमने कहीं से लोन लिया था, हमें उसकी रीपेमेंट करनी है, हमें कोई असेट खरीदनी है, हमें कोई नया प्लांट लगाना है बिजनेस में ताकि बिजनेस हमारा और डेवलप करे और उसकी ग्रोथ हो, कोई नई ब्रांड खोलनी है। ओके, तो वो सब इन सब चीज़ों में जो है हमारा लार्ज अमाउंट लगेगा, तो वो हमारे लिए एक्सपेंडिचर है। और ये एक्सपेंडिचर भी हमारे टू टाइप्स के होते हैं, एक कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है और एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। उसके बाद दूसरा डिफरेंस क्या है, reduction in the value of fixed assets. अब जैसे हमने कोई भी सामान हमें मैन्युफैक्चर करना है, उसमें उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम किसी मशीनरी को कॉन्टीन्यूसली यूज़ करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी वैल्यू में कमी आ जाएगी। ओके, तो ये होता है, इसकी वजह से अगर हम कर रहे हैं तो हमारी fixed assets, only fixed assets की बात हो रही है यहाँ पे, फिक्स्ड असेट्स की वैल्यू में कमी आ सकती है। लेकिन एक्सपेंडिचर में हम क्या करते हैं, हम फिक्स्ड असेट्स परचेज कर रहे होते हैं, तो इससे हमारी फिक्स्ड असेट्स की वैल्यू बढ़ती है। जो हम एक्सपेंस कर रहे हैं, जैसे हमने आज के डेट में एक्सपेंस किया तो उसका बेनिफिट हम बहुत ही मतलब शॉर्ट टाइम में ही सारा ले लेंगे, जैसे एक महीने में या दो महीने में या फिर मैक्सिमम वन ईयर में हम जो भी सारा बेनिफिट जो है उसका ले लेंगे। ओके, और जो एक्सपेंडिचर है वो उसका बेनिफिट जो है हम बिजनेस में बहुत लॉन्ग टाइम के लिए ले सकते हैं। जैसे अगर हमने कोई मशीनरी खरीदी, कोई एसेट खरीदी, तो उसको हम आगे आने वाले बहुत सालों में यू, तक यूज़ करने वाले हैं। ओके, एग्जाम्पल के लिए अगर हम सैलरी पे कर रहे हैं, रेंट पे कर रहे हैं, तो ये सब हमारे लिए एक्सपेंस है। वहीं अगर हम कोई मशीनरी खरीद रहे हैं या फिर लोन रीपेमेंट कर रहे हैं तो वो हमारे लिए एक्सपेंडिचर है।
ओके, नेक्स्ट टर्म आती है bad debts. Bad debts क्या होते हैं? When amount receivable from debtors. Debtors कौन होते हैं? वो पर्सनस जिनको हमने गुड्स क्रेडिट में बेची है। तो अगर इस टाइप के लोगों से जिनको हमने उधार में सामान बेचा था, अगर अब हमें उनसे कुछ पेमेंट नहीं मिल पा रही है, उनसे जो हमें हमें अमाउंट मिलना था वो हमारा इरिकवरेबल हो गया है, तो वो हमारे लिए होता है bad debts. ओके, तो ये बिज़नेस के लिए लॉस होता है। अब बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, डेटर्स जो पेमेंट नहीं कर रहे, हो सकता है कि एक्चुअल में उनकी कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, या फिर हो सकता है कि वो जान पूछ के ना कर रहे हो, तो कोई भी रीज़न हो सकता है। ओके, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे दो, एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड और एक पर्सन है मिस्टर बी। इसने इसको गुड्स सोल्ड करी है क्रेडिट में एक चार दो हज़ार इक्कीस को, और जो इसको इसकी रीपेमेंट करनी थी, जो इसकी ड्यू डेट थी पेमेंट की, वो थी दस पाँच, दस मई। ओके, तो जब इसने इसको क्रेडिट में सामान बेचा तो ये इसके लिए डेटर बन गया था, मतलब इसकी करंट असेट्स बन गई थी, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, बाद में जब इसकी ड्यू डेट आई पेमेंट करने की दस पाँच को, तो कंपनी को इसके बाद कंपनी ने इसको काफ़ी सारे रिमाइंडर भी भेजे कि हाँ तुम्हारी ड्यू डेट आ चुकी है, तुम्हें पेमेंट करनी है, कर दो पेमेंट। बट इसने पेमेंट नहीं करी तब तक भी और उसके बाद भी, क्योंकि ये इंसॉल्वेंट हो गया था। अब यहाँ पे एक नई टर्म निकल कर आई है, इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट कौन होता है? जो पर्सन एक्चुअल में अपने डेप्ट्स पे नहीं कर सकता, not in a position to pay its डेप्ट, उसको हम बोलते हैं इंसॉल्वेंट। ओके, तो अगर ये इंसॉल्वेंट हो गया है तो अब क्या होगा कंपनी के लिए, जो इसके लिए पहले डेटर था बी, मतलब इस, इसने इसको बेचा होगा सामान पाँच हज़ार का, तो वो पाँच हज़ार की इसके लिए पहले असेट थी, डेटर्स थे, लेकिन जब इसने, जब ये इंसॉल्वेंट हो गया तो अब वो पाँच हज़ार bad debts जो हो जाएंगे वो कंपनी के लिए लॉस होंगे। ओके, ओके। उसके बाद हम एज्यूम करते हैं कि इन फ्यूचर में एक चार दो हज़ार बाईस को क्या हुआ, यही सेम पर्सन अब इसके पास कहीं से पेमेंट आ चुकी होगी, इसको मिल चुकी होगी। ओके, तो इसने क्या किया, बाद में एक साल बाद मतलब इसने कंपनी को वापस से जो भी इसके डेप्ट्स थे वो उसने रीपे कर दिए, फुल पेमेंट कर दी। पाँच हज़ार के थे तो पाँच हज़ार की इसने पूरी पेमेंट कर दी। तो अब कंपनी इसको किस नाम से रिकॉर्ड करेगी, बैड डेप्ट रिकवर्ड के नाम से। ओके, अब इसको ये रिकवर हो चुके हैं तो ये कंपनी के लिए इनकम है। तो यहाँ से एक और टर्म निकल कर आई, बैड डेप्ट रिकवर्ड। ओके, तो ये होता है। इसके बाद नेक्स्ट टर्म है discount. Discount क्या होता है, एक टाइप से रिबेट हम इसको कह सकते हैं जो सेलर देता है बायर को। जैसे जब भी हम अ, सामान परचेज करने जाते हैं तो हमें एक discount मिलता है, ठीक है, सभी ने सुना होगा। तो अगर कोई कंपनी, हम यहाँ पे कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, तो अगर कोई कंपनी discount देती है, मतलब discount अगर अलाउड का केस है तो वो कंपनी के लिए लॉस है। लेकिन अगर कंपनी कहीं से वही discount रिसीव कर रही है तो वो कंपनी के लिए इनकम है। दो टाइप के होते हैं, एक होता है ट्रेड discount, एक होता है कैश discount. दोनों में difference क्या है?
ट्रेड डिस्काउंट हमें जो भी प्रोडक्ट है उसका जो लिस्ट प्राइस होता है उस पर एक फिक्स परसेंट दिया जाता है कि पाँच परसेंट, दस परसेंट ऐसे, लेकिन कैश डिस्काउंट हमारा कभी भी फिक्स नहीं होता है। ट्रेड डिस्काउंट हमें क्वांटिटी बेसिस पे दिया जाता है कि अगर हमने इतनी क्वांटिटी खरीदी तो हमें इतना परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, और जबकि कैश डिस्काउंट हमें पेमेंट के बेसिस पे दिया जाता है कि अगर हमने इतने की जल्दी इतनी पेमेंट हमने इस टाइम तक कर दी तो हमें कैश डिस्काउंट मिलेगा। ट्रेड डिस्काउंट को हम बुक्स ऑफ accounts में रिकॉर्ड नहीं करते और जबकि कैश अकाउंट को हम करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ट्रेड डिस्काउंट एक्चुअल ये कस्टमर के लिए तो डिस्काउंट है, मतलब जिस पर्सन को मिल रहा है उसके लिए तो डिस्काउंट है, लेकिन एक्चुअल में कंपनी के लिए डिस्काउंट नहीं है, क्योंकि कंपनी ने इसको ऑलरेडी फिक्स कर रखा है अपना, मतलब पहले से ही उसके ट्रेड प्रैक्टिसेस ही हैं ये कि मतलब अगर कोई पर्सन इतना इतना सामान खरीदेगा तो उसको इतना इतना डिस्काउंट मिलेगा। तो मतलब जो हमारी ट्रांजेक्शन हो रही है उससे पहले ही ये डिस्काउंट ऑलरेडी फिक्स है, एक्चुअल में डिस्काउंट नहीं है ये क-, उसके लिए, सेलर के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे अगर हमने, उसने ऑलरेडी अपना ट्रेड प्रैक्टिस बना रखा है कि अगर हम दस पीसेस तक खरीदते हैं तो हमें पाँच परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, अगर हम सौ पीसेस तक खरीदते हैं तो हमें दस परसेंट मिलेगा, अगर हम हज़ार पीसेस तक खरीदते हैं तो हमें बीस परसेंट मिलेगा। तो इसमें तो इसने ऑलरेडी फिक्स कर रखा है, ठीक है, तो इसे तो ऑलरेडी पता ही है कि हाँ उसको ऐसे ऐसे करके सेल करनी है, तो ये इसकी एक पॉलिसी है, ठीक है। तो और ट्रांजैक्शन से पहले ही ये चीज़ ऑलरेडी फिक्स होती है, तो इस वजह से हम इसको बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करते, लेकिन हम कैश डिस्काउंट को रिकॉर्ड करते हैं क्योंकि ये फिक्स नहीं होता है, जब हमारी ट्रांजैक्शन हो रही होती है उसी टाइम पे हम इसको देते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि हर केस में हम दें, हो सकता है हम दे भी या नहीं भी दें, ओके। अब इसका मेन एम क्या होता है ट्रेड डिस्काउंट का? क्वांटिटी इंक्रीज़ करना, क्योंकि पर्सन अब देखेगा कि मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जितनी क्वांटिटी वो खरीद रहा है उतना ज़्यादा ज़्यादा उसको डिस्काउंट मिल रहा है। तो मेन पर्पस इसका ये होता है कि वो नंबर ऑफ क्वांटिटी सोल्ड बढ़ा सके। लेकिन कैश डिस्काउंट का मेन एम होता है कि वो अपनी कैश सेल ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें और अपनी जल्दी से पेमेंट रिसीव करें डेटर्स को, क्योंकि इसमें क्या होता है कि मतलब इस तरीके से होगा कि अगर हमने, जैसे हमें सेलर बोल देगा कि अगर हमने इतने डेट तक पेमेंट कर दी तो हमें इतने का कैश डिस्काउंट मिल जाएगा, और अगर हम इससे और जल्दी कर देंगे तो हमें और ज़्यादा कैश डिस्काउंट मिलेगा। तो इस चक्कर में कई लोग जो है कैश पेमेंट डिस्काउंट लेने के चक्कर में पेमेंट जल्दी करते हैं, तो इसका मेन एम ये होता है। अब ट्रेड डिस्काउंट हम सारे टाइप के ट्रांजैक्शंस में देते हैं, चाहे कोई हमारी कैश ट्रांजैक्शंस है या फिर कोई क्रेडिट ट्रांजैक्शंस है, सभी ट्रांजैक्शंस में हम इसको देते हैं, ओके। लेकिन कैश डिस्काउंट सिर्फ हमारी कैश ट्रांजैक्शंस पे दिया जाता है, क्योंकि जब हम जब कैश पेमेंट कर देंगे तो उसी के बेसिस पे जो है हमें डिस्काउंट मिलता है, ओके। इस एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक पर्सन है मिस्टर ए, इसने मिस्टर बी से कुछ गुड्स खरीदी हैं जिसका प्राइस था साठ हज़ार, ओके। तो मिस्टर बी ने इसको दस परसेंट डिस्काउंट दिया और वो दस परसेंट डिस्काउंट इसने इसको क्यों दिया है कि वो मतलब उसकी ज़्यादा क्वांटिटीज़ ख़रीद रहा होगा, उसने उसकी मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ बल्क क्वांटिटी बल्क में ख़रीदा है सामान, तो उसने उसको दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। तो नॉर्मली जो ट्रेड डिस्काउंट होता है ये जब हम क्वांटिटीज़ बल्क में ख़रीदते हैं हमें तभी मिलता है। ओके, तो ये होगा यहाँ पे हमारा ट्रेड डिस्काउंट। और उसके बाद यहाँ पे कह रहे हैं कि उसने बाद में पाँच सौ रुपये का और उसको डिस्काउंट दे दिया ताकि वो जल्दी से पेमेंट कर सके। तो इस केस में जो साठ हज़ार की गुड्स हैं जिसमें उसने दस परसेंट उसको डिस्काउंट दिया, मतलब छः हज़ार रुपये, ये उसके लिए ट्रेड डिस्काउंट है। मिस्टर ए के लिए ये उसका ट्रेड डिस्काउंट है और ये उसको अपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करेगा। ओके, क्योंकि उसको इतना पता है कि अगर कोई पर्सन उसकी इतनी क्वांटिटी से ज़्यादा खरीदेगा तो उसको वो दस परसेंट देगा, पहले से ही फिक्स है। लेकिन ये जो पाँच सौ रुपये हैं ये कुछ फिक्स नहीं है, अब वो उसकी पेमेंट के ऊपर बेस है। अगर वो पेमेंट ही नहीं करेगा जब तक वो कहेगा तो वो उसको ये कैश डिस्काउंट थोड़ा ना देगा। तो ये पाँच सौ रुपये इसके लिए कैश डिस्काउंट है और इसको वो रिकॉर्ड करेगा। ओके, तो बुक्स में वो रिकॉर्ड कैसे करेगा, fifty four thousand, fifty four thousand कैसे आया, साठ हज़ार माइनस छः हज़ार, तो fifty four thousand minus five hundred, तो fifty three thousand five hundred का जो है वो अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करेगा कि इतने की उसने सेल करी और बाकी का उसका डिस्काउंट हो गया। ओके, तो ये था आज के लिए और अब हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं और प्रीवियस पार्ट्स देख सकते हैं। Okay, thank you.